नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे चानल पर सौख्द करता हूँ दोस्तों हर वेक्ती की सुक्समरदी काफी हद तक ऐसी स्त्री पर निर्बर करती है जो घर के सारे काम करे और सभी का ख्याल रखे लेकिन कुछ ऐसे काम है जो मैलाव को नहीं करने चाहिए क्योंकि ऐसा करने से घर में मा लक्ष्मी कभी नहीं आती है प्राचिन काल से ही घर की भुव बेटियों को लक्ष्मी का रूप माना गया है ऐसी मानेता है कि अगर को इस्तरी किसी भी घर को चाहे स्वर्ग बना सकती है और किसी भी घर को चाहे नर्क बना सकती है हमारे शास्त्रों में बहु बेटियों की कुछ आदुत के बार में बताया है जिनकी वज़े से घर में दर्यदता आती है तो वही कुछ आदती ऐसी भी होती है जो घर में सुक्समरती लाती है तो आईए जानते हैं महिलाओ को कौन से आठ़ काम नहीं करने चाहिए दोस्तों अगर आपने हमारे चानल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरू करे ताकि आप और भी जानकरे वाले वीडियो देख सके पहली बात है जाडु को पैर जिस घर की महलाए जाडु को पैर से लगाती है या पैर से ठोकर मारती है वहाँ कभी भी लक्षमी का वास नहीं होता ऐसे घर में हर वक्त दरिदरता चाही रहती है माना जाता है कि जाडु में देवी लक्षमी का वास होता है दूसरी बात है चूले पर जूटे बरतन अगर आपके घर की महिलाओं की आदत है कि वो तवा और कड़े जैसे जूटे बरतन गैस पर रखकर सो जाती है तो ऐसे घर में भी लक्षमी कभी नहीं आती ये गरिवियार दुख का कारण बनता है इसलिए रात को चूले पर जूटे बरतन ना रखे तीसरी बात है ठोकर से दर्वाजा जिस घर की महिलाओं पर की ठोकर से दर्वाजा खोलती है या बंद करती है वहाँ से भी धनकी देवी मा लक्षमी नाराज हो जाती है इसलिए अगर आपकी घर में ऐसा होता है तो तुरंत रोके चूलती बात है देहलीज पर बैटकर भोजन अगर आपके घर की कोई महिला घर की देहलीज पर बैटकर भोजन करती है तो उस घर की बरबादी का कारण बनता है हिंदु शास्त्र में इसे भेहदी अशुब माना गया है पाची बाते रसवी में जूटे बरतन घर की मैला आए अगर रात में रसवी घर में जूटे बरतन रखकर सोती है तो ये गरिवी को दावत देने जैसा है ऐसा न होने दे घर में सुक्षान्ति के लिए हापते में एक बार समदरी नमक से पोचा लगवाए ऐसा करने से मा लक्षमी की क्रपा बनी रहेगी छटी बात है शाम को जाडू जिस घर की मैला आए प्रातकाल की बजाए रात लिया शाम को जाडू लगाती है उस घर में दरेदरता आती है इसलिए इस आदत को छोड़ दे साथी बात है देर तक सोना अगर किसी घर की मैलाओ को देर तक सोने के आदूत हो तो वो घर और परिवार के लिए अशुव हो सकता है देर तक सोने वाल इस्तिरिया अपने पती और उसके परिवार और सुसराल वालों के लोगों की असफलता का कारण बनती है आठी बात है सुबह आंगन साफ ना करना जो मैलाए सुबह जल्दी उठकर अपना आंगन साफ नहीं करती ऐसे घर में देवी लक्षमी कभी प्रवेश नहीं करती घर की मैलाओ को सुबह उठने के बाद आंगन में पानी छड़कना चाहिए और साफ करना चाहिए उसके बाद रंगोली बनाकर देवी लक्षमी का स्वागत करना चाहिए ऐसे घर में माता रक्ष्मी तुरंद प्रविश करती है तो दूस्त ये थे वह आठकाम जो महिलाओं को नहीं करने चाहिए इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद करता हूं हमारे चानल को सब्सक्राइब करें ताके आप और भी जानकारी वाले वीडियो देख सकें धन्यवाद